नमस्कार दोस्तों, आज हम इस वीडियो में आपके साथ डिस्कस करेंगे Stainless Steel और Cast Iron के बीच में क्या-क्या डिफरेंसेस होते हैं, कैसे ये एक दूसरे से अलग हैं। ये दोनों इंजीनियरिंग मटेरियल हैं और इंजीनियरिंग मटेरियल को हम दो तरह से कैटेगराइज करते हैं, मेटालिक मटेरियल और नॉन मेटालिक मटेरियल। तो उसमें ये मेटालिक मटेरियल के अंतर्गत आते हैं और मेटालिक मटेरियल को हम दो तरह से कैटेगराइज करते हैं, फेरस मेटल और नॉन फेरस मेटल। तो उसमें ये दोनों फेरस मेटल के अंतर्गत आते हैं और उसके बाद ये दोनों मटेरियल आयरन के अलॉय हैं कार्बन के साथ। अब बात करते हैं कुछ फैक्टर जो हमने कंसीडर किए हैं, इसके आधार पर ये दोनों एक दूसरे से अलग कैसे हैं, इनकी प्रॉपर्टीज़ क्या हैं, कहाँ-कहाँ इनका यूज किया जाता है और क्या-क्या इनके टाइप्स हैं। तो सबसे पहले बात करते हैं कार्बन परसेंटेज की। कार्बन परसेंटेज की अगर हम बात करें, Stainless Steel में कार्बन परसेंटेज जीरो दशमलव जीरो दो परसेंट से ज़्यादा होता है और दो परसेंट से कम रहता है, जबकि Cast Iron के केस में जो कार्बन कंटेंट है वो दो परसेंट से ज़्यादा होता है और चार परसेंट से वो कम रहता है। और जो Stainless Steel है ये स्टील के अंतर्गत आता है, क्योंकि जो स्टील है उसमें ये हाई अलॉय स्टील है, क्योंकि अलॉय स्टील का ये टाइप है जिसमें ये हाई अलॉय स्टील है और इसमें जो मेन अलॉइंग एलिमेंट रहता है वो क्रोमियम रहता है और क्रोमियम की जो कंपोजिशन है वो आठ परसेंट से ज़्यादा रहती है और क्रोमियम की परसेंटेज के आधार पर Stainless Steel को कैटेगराइज किया गया है। Martensitic stainless steel, austenitic stainless steel, ferritic stainless steel और डुप्लेक्स Stainless Steel, ये इसके कुछ टाइप हैं। अगर Cast Iron के टाइप्स की हम बात करते हैं तो Cast Iron के जो मुख्यतः टाइप हैं, grey cast iron, white cast iron, chilled cast iron, mottled cast iron, malleable cast iron और नोडुलर Cast Iron, ये अलग-अलग टाइप्स हैं Cast Iron के। उसके बाद जो नेक्स्ट फैक्टर है वो है फ्लूइडिटी। फ्लूइडिटी की अगर हम बात करते हैं, वो Cast Iron की बड़ी ज़बरदस्त फ्लूइडिटी है। फ्लूइडिटी का मतलब है जब हम इसको मेल्ट करेंगे, पिघलाएंगे, तो ये कितनी बढ़िया तरीके से ये फ्लो करता है। तो फ्लूइडिटी Stainless Steel की कम होती है और इस प्रॉपर्टी के आधार पर ही जो नेक्स्ट प्रो जो हमने फैक्टर कंसीडर किया है कास्टेबिलिटी। कास्टेबिलिटी उस मटेरियल की अच्छी होगी जिसकी फ्लूइडिटी अच्छी है। तो इसका मतलब जो Cast Iron है इसकी कास्टेबिलिटी भी अच्छी है। इसका मतलब ये है कि जब हम Cast Iron को किसी मोल्ड में इसको, अ, कोई मटेरियल मोल्ड में कोई प्रोडक्ट अगर हम तैयार करेंगे तो Cast Iron को जब मेल्ट करके पोर किया जाता है तो अपनी अच्छी फ्लूइडिटी के कारण ये बढ़िया तरीके से फ्लो करता है और जो इंट्रीकेट शेप होती हैं उसको भी बड़ी आसानी से बनाया जा सकता है। और जो Stainless Steel है Cast Iron के कंपैरिजन में इसकी कास्टेबिलिटी कम होती है। और उसके बाद नो नेक्स्ट है वो डक्टिलिटी। डक्टिलिटी की अगर हम बात करते हैं तो Stainless Steel की डक्टिलिटी ज़्यादा है और Cast Iron की जो डक्टिलिटी है वो कम है। उसके बाद बात करते हैं ब्रिटलनेस, जो डक्टिलिटी का अपोजिट होता है। तो जो Stainless Steel है ये कम ब्रिटल है और जो Cast Iron है ये ज़्यादा ब्रिटल है। मशीनेबिलिटी की बात करें, मशीनेबिलिटी का मतलब ये है कि किसी मटेरियल को कट करना फिर ग्राइंड करना तो कितना आसान रहता है। तो इस केस में जो stainless Steel है इसकी मशीनेबिलिटी अगर हम बात करें इतनी ज़्यादा बढ़िया नहीं है, क्योंकि इसको कट करना थोड़ा सा आसान कार्य नहीं है। लेकिन जो Cast Iron है इसकी मशीनेबिलिटी अच्छी है, इसलिए इसको बड़ी आसानी से मशीन किया जा सकता है, कट कर सकते हैं, ग्राइंड कर सकते हैं। तो टूल वियर की बात करें, जिस मटेरियल का मशीनेबिलिटी बढ़िया होगी तो उस केस में टूल वियर हमारा जो कम होगा। तो मतलब क्या हुआ, stainless Steel के केस में जो टूल वियर है वो ज़्यादा होता है, क्योंकि इसमें मटेरियल को कट करना थोड़ा सा मुश्किल रहता है। लेकिन Cast Iron के केस में जो टूल वियर है वो कम होता है, क्योंकि इसका जो स्ट्रक्चर है, Cast Iron में क्या होता है, ग्रेफाइट होता है इसके स्ट्रक्चर में, और जो बड़ी आसानी से यूनिफॉर्म वो में यूनिफॉर्म वे में वो ब्रेक हो जाता है, और जिससे टूल वियर है वो कम हो जाता है, और जो कास्टिंग की कॉस्ट है वो भी इसमें कम रहती है। उसके बाद है टफनेस। टफनेस ये होता है कि कोई मटेरियल अगर हम बात करें जो हाई स्ट्रेस या स्ट्रेन फोर्सेस को विद स्टैंड कर सके बार बार जो भी उस पर लगती हैं, और टफनेस तो stainless Steel की ज़्यादा होती है, Cast Iron की टफनेस कम होती है। इम्पैक्ट रेजिस्टेंस उससे ही जुड़ा हुआ है, जिस मटेरियल की टफनेस ज़्यादा होगी उसका इम्पैक्ट रेजिस्टेंस भी बढ़िया होगा। तो stainless Steel की इम्पैक्ट रेजिस्टेंस ज़्यादा है, Cast Iron की इम्पैक्ट रेजिस्टेंस कम है, क्योंकि ये ब्रिटल होता है इसलिए। अब इम्पैक्ट स्ट्रेंथ की हमने बात की है, क्योंकि जब भी इस पे सडन इम्पैक्ट पड़ता है या फिर जब हैवी लोड्स पड़ते हैं तो ये बिना ब्रेकिंग के, बिना बेंडिंग के, बिना डिफॉर्म हुए तो ये अपने आप को सस्टेन करता है। तो यही कारण है, क्योंकि कम ब्रिटल भी है तो इसलिए इसका इम्पैक्ट रेजिस्टेंस क्या है, वो बढ़िया है। अगर वेट की बात करते हैं, जो stainless Steel है ये लाइट होता है वेट में, जबकि जो Cast Iron है ये हैवी होता है। उसके बाद नेक्स्ट फैक्टर है कोरोजन रेजिस्टेंस। कोरोजन रेजिस्टेंस के मामले में stainless Steel का तो कोई सानी ही नहीं है, इसको तो कितनी भी सीवियर कंडीशन में रख लो, कोरोजन रेजिस्टेंस ये बहुत ही ज़बरदस्त प्रोवाइड करता है। इवन चाहे सी वाटर है वहाँ पर भी इसका अगर हम यूज़ करते हैं तो इसमें बड़ी आसानी से कोरोजन नहीं लगता, क्योंकि क्रोमियम जो इसमें मौजूद होता है ये हवा में मौजूद ऑक्सीजन के साथ रिएक्ट करता है और क्रोमियम ऑक्साइड बनाता है, जो एक प्रकार से मेटल सरफेस के ऊपर प्रोटेक्टिव ऑक्साइड लेयर बनती है, जो उस मटेरियल को कोरोड होने से बचाती है, जंग लगने से बचाती है। अगर Cast Iron की बात करें तो इसका कोरोजन रेजिस्टेंस कम होता है।
नेक्स्ट है हार्डनेस। हार्डनेस stainless Steel की कम होती है, हार्डनेस Cast Iron की ज़्यादा होती है। स्टेबिलिटी एट हाई टेम्परेचर या कह सकते हैं जो हीट रिटेन पीरियड है, जो stainless Steel है इसमें जो हीट है वो ज़्यादा समय तक नहीं रहती, तो इसका जो स्टेबिलिटी है हाई टेम्परेचर पर कम है, जबकि जो Cast Iron है इसमें लंबे समय तक ये हीट को रिटेन कर सकता है, तो इसकी जो स्टेबिलिटी है हाई टेम्परेचर पर वो ज़्यादा है। डैम्पिंग एबिलिटी, अब डैम्पिंग एबिलिटी की अगर हम बात करें कि, कि कोई मटेरियल वाइब्रेशंस को, नॉइस को क्या ऑब्जर्व कर सकता है, तो उस स्थिति में जो stainless Steel है इसकी जो डैम्पिंग एबिलिटी है वो कम होती है, तो इसमें ज़्यादा वाइब्रेशन भी होता है, नॉइस भी करता है कई बार। तो Cast Iron की जो डैम्पिंग एबिलिटी है बड़ी ज़बरदस्त होती है। तो इसमें क्या है कि कह सकते हैं कि ज़्यादा डैम्पिंग एबिलिटी होने के कारण जो भी मशीन्स होती हैं उनके जो बेड हैं वो Cast Iron के बने होते हैं। बढ़िया एग्जांपल बात करें, लेथ का जो बेड है वो Cast Iron का ही बना होता है। सेपर के केस में, प्लेनर के केस में जो बेड होते हैं वो Cast Iron के बने होते हैं, क्योंकि इसकी जो डैम्पिंग एबिलिटी है, वाइब्रेशन को एब्जॉर्व करने की जो क्षमता है वो बहुत ही बढ़िया है। उसके बाद नेक्स्ट जो है वो है मेल्टिंग पॉइंट। मेल्टिंग पॉइंट अगर stainless Steel की अगर हम बात करते हैं, इसका जो मेल्टिंग पॉइंट है वो तकरीबन 1370 डिग्री सेल्सियस से लेके 1540 डिग्री सेल्सियस के बीच में रहता है। और जो Cast Iron है इसका मेल्टिंग पॉइंट अगर हम बात करें वो 1150 डिग्री से 1200 डिग्री सेल्सियस के बीच में Cast Iron का मेल्टिंग पॉइंट रहता है। टेंसाइल स्ट्रेंथ की बात करते हैं तो टेंसाइल स्ट्रेंथ stainless Steel की ज़्यादा होती है और Cast Iron की कम होती है। कंप्रेसिव स्ट्रेंथ की अगर बात करें, stainless Steel की कम होती है कंप्रेसिव स्ट्रेंथ और Cast Iron की ज़्यादा होती है। अगर बात करते हैं वियर रेजिस्टेंस की, वियर रेजिस्टेंस stainless Steel का ज़्यादा होता है और जो वियर रेजिस्टेंस है Cast Iron का वो कम होता है। नेक्स्ट है life electrical and thermal conductivity. Stainless steel की इलेक्ट्रिकल और थर्मल कंडक्टिविटी ज़्यादा होती है कार और Cast Iron की इलेक्ट्रिकल और थर्मल कंडक्टिविटी कम होती है। लाइफ स्पैन की अगर हम बात करते हैं, जब stainless Steel एक ऐसा मटेरियल है जिसमें कोरोजन बड़ी मुश्किल से ही लगता है, ना के बराबर, तो इसका जो लाइफ स्पैन है वो ज़्यादा है क्योंकि ये ब्रिटल भी नहीं है। तो Cast Iron ब्रिटल होने के कारण या फिर कोरोजन रेजिस्टेंस कम होने के कारण जो Cast Iron है इसका लाइफ स्पैन कम होता है। कॉस्ट की अगर हम बात करते हैं, कॉस्ट के मामले में जो stainless Steel है ये ज़्यादा कॉस्टली है, एक्सपेंसिव मटेरियल है, जबकि जो Cast Iron है ये सस्ता है। सस्ता इसलिए है क्योंकि इसका जो मटेरियल कॉस्ट है वो कम, अ, सस्ता होता है। एनर्जी और जो लेबर की इसमें आवश्यकता पड़ती है फाइनल प्रोडक्ट को बनाने के लिए वो भी हमें कम चाहिए। लेकिन जो stainless Steel है इसका जो रॉ स्टील भी होता है उसको वो भी महँगा होता है और इसको बनाने में प्रॉपर हमें टाइमिंग चाहिए, इसकी अटेंशन भी ज़्यादा है कास्ट करते समय, तो इसलिए कि जो stainless Steel है इसकी जो कॉस्ट है वो ज़्यादा होती है। एप्लीकेशन की बात करते हैं, एप्लीकेशन तो हम इन दोनों मटेरियल को हमारी डेली लाइफ में बहुत देखते हैं हमारे इर्द गिर्द। Stainless Steel की बात करें, ओवन बनाने में, जो कटलरी किचन में इस्तेमाल करते हैं, जो डिश वॉशर होते हैं, किचन में जो सिंक लगता है, इवन जो मेडिकल में जो हम इंस्ट्रूमेंट यूज़ करते हैं सर्जिकल, और ये जैसे प्रेशर वेसल जो हम फार्मास्यूटिकल इंडस्ट्री में यूज़ करते हैं, हीट एक्सचेंजर, पाइप फिटिंग्स में, इसके अतिरिक्त आर्किटेक्चर में, मोनूमेंट्स बनाने में, तो बहुत सारी एप्लीकेशन है Stainless Steel की जो अपने इर्द गिर्द हम देखते हैं। उसी प्रकार से Cast Iron भी अपनी जगह पे बहुत सारी एप्लीकेशंस ये हमें देता है। सिलेंडर हेड बनाने में, मशीन बेड की हम बात कर ही चुके हैं, सिलेंडर ब्लॉक, जिम में इस्तेमाल होने वाले dumbbell, car wheel, pump parts, pipes, जो सीमेंट मिक्सचर लाइनर को बनाने में, इसके अतिरिक्त जो मैन होल के कवर होते हैं, गियर ब्लैंक और crank shaft, truck suspension component, electrical boxes, gas burner, तो ये बहुत सारी एप्लीकेशंस हैं इन दोनों की। तो दोस्तों आज हमने इस वीडियो में आपके साथ डिस्कस किया Stainless Steel और Cast Iron के बीच में क्या-क्या डिफरेंसेस होते हैं। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा आप इसको लाइक कर सकते हैं, शेयर कर सकते हैं अपने दोस्तों के साथ, स्टूडेंट्स के साथ। जल्दी हाजिर होते हैं एक नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद। आपका दिन शुभ रहे।